सो हेलो एवरीवन, स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आप सभी लोगों का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आप सभी लोगों के लिए जिन्होंने भी CISF constable fireman के एग्जामिनेशन फॉर्म को फिलअप किया है, उनमें से बहुत सारे लोगों का मेन जो कन्फ्यूजन निकल के आ रहा है वो आपके Admit Card के रिगार्डिंग आ रहा है, ठीक है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कुछ स्पेशल डाउट्स जो है क्लियर करने वाले हैं Admit Card के रिगार्डिंग, और कुछ लोगों का डाउट्स था फॉर्म करेक्शन के रिगार्डिंग, ठीक है। लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आपको CISF से जुड़ी हुई जितने भी अपडेट्स हो सबसे पहले मिले। और प्रीवियस ईयर के दोस्तों जो क्वेश्चन पेपर का सेट है वो चल रहा है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर CISF का, तो इसे जरूर ज्वाइन कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों जो मेजर डाउट है आपका फॉर्म करेक्शन के रिगार्डिंग, ठीक है, कि फॉर्म जो है करेक्शन होगा या नहीं, क्योंकि बेसिकली बहुत सारे लोगों का बेसिक जो प्रॉब्लम आ रहा है ये आ रहा है कि उनके फोटोग्राफ्स वगैरह पे डेट वगैरह मेंशन जो की हुई है वो गलत की गई है, मीन्स कि गलत हो गया है, टाइप हो गया है या फिर ऐसा हो गया है। तो अगर आपके फोटोग्राफ पे जो डेट है वो गलत मेंशन की गई है तो जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तो उस टाइम आपको सारा चीज़ मीन्स की जो प्रूफ होगा आपको देना होगा कि हाँ भाई ये मेरे से गलती से हो गया है। और जो बेसिक चीज़ है कि आपके फॉर्म करेक्शन के रिगार्डिंग, तो मैं आपको एक स्पेशल अपडेट दूँ कि आपका फॉर्म करेक्शन नहीं होगा, ठीक है। अब ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, इसके पीछे का भी मैं रीज़न बता रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों आपकी जो वैकेंसी थी अभी जो CISF constable fireman की आई है, ये आपके 1149 पोस्ट की वैकेंसी थी, ठीक है। और लगभग आपके साढ़े सत्रह से अठारह लाख फॉर्म फिलअप किए गए हैं, ठीक है। साढ़े सत्रह से साढ़े अठारह लाख जो आपके फॉर्म है ये फिलअप किए गए हैं, टेंथ बेसिस पे आपकी वैकेंसी थी और पोस्ट से आपके 1149, ठीक है। तो इस चीज़ को देखते हुए और आपके जो डेट है, मीन्स कि अगर फॉर्म करेक्शन कराना होता तो कब का आपका फॉर्म करेक्शन हो चुका होता, यानी इतना लेट CISF नहीं लगा था फॉर्म करेक्शन कराने में। तो जो भी स्टूडेंट्स जिनका भी गलती हुआ है, तो मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं कि 100% मैं ये चीज़ क्लियर कर रहा हूं कि आपका जो करेक्शन का प्रोसेस है ये नहीं होने वाला है। अगर आपने फॉर्म में गलती किया है तो हो सकता है कि आप जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने जाओ तो वहाँ पे आप उस चीज़ को प्रूफ कर सको, लेकिन अगर आपने फॉर्म भरते समय बेसिकली अगर आपने जैसे नाम टाइप किया है उसमें नाम में अगर मान के चलो आप रोहित सिंह है, ठीक है, अगर एक एग्जांपल लेता हूँ मैं, रोहित सिंह आपका नाम है, ठीक है, और आपका फॉर्म में जो है ये रोहित की जगह पे आर ओ की जगह पे एच छूट गया है या फिर कोई और चीज़ लेटर बढ़ गया है। आपका जो आधार कार्ड है, आधार कार्ड में रोहित है, आपके टेंथ के मार्कशीट में भी रोहित है, लेकिन आपका जो फॉर्म फिलअप किया है आपने उसमें नाम चेंज हो गया है। तो इस इस कंडीशन में जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा इसमें आपको छाड़ दिया जाएगा, यानी Admit Card सभी कैंडिडेट्स के आएंगे जिनका मेजर मीन्स कि आपने जो डॉक्यूमेंट अपलोड किया है उसमें अगर बेसिकली गलती होगा तो आपका Admit Card नहीं आएगा, अन्यथा सभी के डॉक्यूमेंट्स जितने भी स्टूडेंट्स हैं सबके Admit Card आएंगे। लेकिन जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा आपके फिजिकल के बाद तो वहाँ से आपको आउट कर दिया जाएगा, इस चीज़ का आप ध्यान रखोगे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं बेसिकली आपके फिजिकल के बारे में। सबसे पहले चीज़ की मैंने पिछली वीडियोस भी बनाई जिसमें मैंने बताया कि आपका जो Admit Card है वो अप्रैल लास्ट वीक में या फिर आपके मई फर्स्ट वीक में आ जाएगा, ठीक है।
मई फ़र्स्ट वीक में। लेकिन आपका अप्रैल बीत गया है, अभी तक तो कोई अपडेट नहीं आया है और मई का जो फ़र्स्ट वीक है, इसमें भी लगभग दो तीन दिन बीत गए हैं और अभी तक कोई अपडेट नहीं है। तो क्या जानकारी देनी थी मेरे को? सबसे पहले चीज़ दोस्तों कि मैं जो बताया था आपको एक एक्सपेक्टेड, क्योंकि आपका जो फॉर्म था आप देख सकते हो कि चार तीन तक, यानी ठीक है, जो चार तीन है आपका तीसरा महीना चार तारीख तक आपका जो फॉर्म था फिलअप हुआ था। पिछली बार जब आपकी CISF fireman constable की वैकेंसी आई थी तो आपके लगभग वन से वन पॉइंट फाइव मंथ के अंदर अंदर आपका जो Admit Card था वो इशू कर दिया गया था, ठीक है। इस चीज़ को आप वेरीफाई कर लेना, आप देख लेना जो प्रीवियस वैकेंसीज आई थी CISF fireman की, उसमें वन से वन पॉइंट फाइव मंथ यानी लगभग डेढ़ महीने के अंदर अंदर आपका जो Admit Card था वो इशू कर दिया गया था फिजिकल के लिए। लेकिन फिलहाल अभी जो है आपका मई का अप्रैल बीत गया और मई का फ़र्स्ट वीक चल रहा है, लेकिन अभी तक तो कोई अपडेट नहीं है, स्टिल कोई अपडेट नहीं है। बेसिकली आपका हो सकता है कि ये दस तारीख तक आपको कोई अपडेट मिल जाए, क्योंकि अभी 1.5 मंथ कंप्लीट नहीं हुए हैं। और लेकिन जब भी आपका होगा आपका Admit Card, ये टेन डेज़ बिफोर आपका एग्जामिनेशन आएगा, यानी आप प्रिपेयर रहो, आपका टेन डेज़ बिफोर आपका एग्जामिनेशन आएगा। जैसे कि मान के चलो कि अगर आपका टेस्ट दस तारीख को होने वाला है तो एक तारीख को आपका जो Admit Card होगा वो इशू कर दिया जाएगा। तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं मिलने वाली है पहली चीज़, और ये कोई मन से मैं नहीं बता रहा हूँ, आप नोटिफिकेशन नहीं देख सकते हो। नोटिफिकेशन का जो आपका पैरा है टेन पॉइंट वन, इसमें सारा चीज़ मेंशन किया गया है कि आपका दोस्तों जो Admit Card है ये टेन डेज़ बिफोर आपका एग्जामिनेशन मिल जाएगा, ठीक है। चाहे आपका रिटर्न का हो, चाहे आपका फिजिकल का हो, या फिर किसी का भी हो, आप यहाँ पर देख सकते हो कि टेन डेज़ बिफोर आपके एग्जामिनेशन CISF की जो ऑफिशियल वेबसाइट है C I S F react रिक्ट डॉट इन, यानी ये आपकी जो है रिक्रूटमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है CISF की, इसी पर आपका Admit Card और डेट जो है वो अनाउंस कर दिया जाएगा, ठीक है। दूसरी चीज़ की अगर आपको अभी भी भरोसा नहीं हो रहा तो मैं एक और चीज़ बता दूं आपको कि मैंने जो डेट बताई थी आपकी अप्रैल की, ये एक्सपेक्टेड थी, ठीक है, एक्सपेक्टेड डेट थी, कोई मेरे पास CISF का ऑफिशियल अपडेट नहीं आया था। लेकिन मैंने जब आपको इन्फॉर्मेशन दी थी वो पिछली जो वैकेंसी थी आपकी CISF fireman की, जिसमें कि आपके Admit Card थे 1.5 मंथ के अंदर अंदर इशू कर दिए गए थे, ठीक है। तो आप अभी थोड़ा सा वेट कर लो, हो सकता है कि ये 15 या फिर 10 से 15 तारीख के बीच बीच में आपका दोस्तों जो Admit Card हो इशू कर दिया जाए। लेकिन आपको फुल्ली फिलहाल जो करना है काम, वो करना है कि आपको पीएफटी के लिए अपने प्रिपेयर करना है, क्योंकि आपको ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो मुझसे पूछ रहे थे, कमेंट्स भी किए थे कि रनिंग सर कितने किलोमीटर की होगी, तो पाँच किलोमीटर की रनिंग होगी, ट्वेंटी फोर मिनट्स का आपको टाइम मिलेगा, ठीक है। तो उनका कहना है कि Admit Card आएगा तब से दौड़ना शुरू कर दिया जाएगा या फिर कैसे क्या प्रोसेस रहने वाला है, तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा। टेन डेज़ बिफोर आपके एग्जामिनेशन आपका जो Admit Card है वो इशू किया जाएगा। तो दस दिनों में पाँच किलोमीटर की रनिंग जो आ, करनी संभव नहीं है, तो इस वजह से आप प्रैक्टिस में रहो। और दूसरी चीज़ की जैसे ही दोस्तों कोई अपडेट आता है CISF से जुड़ा हुआ, तो हम आपको अपने इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से अपडेट जरूर कर देंगे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि सारी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।